तो और मेरी फ्यारी भाई लोग क्या हाल चाले गाईज आई होप आपसी लोग बढ़ी आऊंगे मजी में होगे फूल मस्ती करऊंगे So finally guys अपने गेम के अंदर OV38 का अपडेट आचुका है And yes CC के साथ एक नया गोल्ड रोयल भी आचुका है And yes guys आज किस वाली वीडियो के अंदर आप सभी को बताने वाले हो कि अपने गेम के अंदर White T-Shirt आने वाला है And yes वो आपको कैसे मिलने वाले है आप ही चुका है वो आखिर है कहां वो सारी चीज़ आप सभी को दिखाने वाले हो एंड साथ ही साथ आप सभी को पता होगा कि कुछ गंद की स्किन्स हमें बिलको लिव फ्री में मिलने वाली है यानि कि वुड़ पेकर की साथ ही साथ यूएमपी वगणा की जो गंद स्किन्स है वो हमें बिल्कुली फ्री में मिलने वाली है तो यस उसे कैसे क्लेम करना है सारी चीज आप सुभी को बताने वाला है तो उसके लिए आपको लैब वाले सेक्षन के अंदर आने के वाद ट्रेंड पलस में आना है यहाँ पर आप सुभी को मॉंसर ओडाकी की एक ब्रैंड देखने को मिल जाएगी एंड यसी के साथ फ्री फायर की एक और कोलाब्रेशन होने वाली है जब आप लोग इसके अंदर आओगे तो सबसे पहले आपको कुछ एनिमेसर्स देखने को मिलेंगे एंड यस गाईज अभी मैं इसे क्लोज करता हूँ एंड अब सबसे पहले तो यह देखो कुछ बहुत बंडल्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि लिटरली काफी जादा ही सांदार एंड यूनिक सी बंडल है यानि कि और सारे बंडल्स बहुत अजीब टाइप की और भारी टाइप की होते है बट अभी की जो बंडल्स यह आपने दिखा है यह एकदम मतलब सामदार वाली है और उसके बाद यह सारी की सारी बंडल्स तो आप लोग पहले देख लो यह रही फिमेल की बंडल्स जो की आप लोग देख पारो एंड इसके साथ जैसी आप लोग सेकेंड नमबर पे आओगे तो आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर वाइट टी सट जो की आप लोग देख पारों यह आपको कैसे मिलेगा वो सारी चीजे बताऊंगा एंड साथ ही साथ गाईज आपको एक ब्लैक टी सट फिर से देखने को मिलेगा बट हाँ उसमें ब्लैक टी सट में और उस वाले ब्लैक टी सट में बहुत डिफरेंस है आप लोग ध्यान से देखो यहां पर आप लोग ध्यान से देख रहा है यह वाली जो ब्लैक टी सट है इसकी जो कलर है वो थोरी सी थीन है एंड इसकी जो थोरी सी थीक है जो की आप लोग देख पारों मतलब उसकी जो डार्कने से वो ज़्यादा है और बाकी गाइज आपको एक और वोटी देखने को मिल जाएगी जो कि काफी जादा ही सानधार है एंड वो भी आप सभी को इसी trend पलस की option के अंदर देखने को मिल जाएगा यहां पर आप लुक देख पार हैं यह होटी जो कि आप लुक देख पार हैं तो अभी बात कर लेते हैं कि यह सारी की सारी चीज़े आप सभी को कैसे मिलने वाल है तो देखोगा है इस अपना जो ब्लैक टीसर्ट है वो आया था एक वेव इवेंट के अंदर एंड सेम टू सेम वाइट टीसर्ट भी आप सभी को ऐसे ही देखने को मिल सकता है बाकि हाँ जो अपनी एक और ब्लैक टीसर्ट है उसका कोई पता नहीं है वो फ्री में भी मिल सकता है पता नहीं क्यूंकि वो सेम रिपीट टाइप करा रहा है ओके तो वो आपको फ्री में भी देखने को मिल सकता है बट वो नहीं हुआ साथ ही साथ डेंसों के अंदर आप सभी को कुछ नए बंडल्स देखने को मिल जाएंगे यानि कि गाईज वो वाले बंडल्स जो आपको ओभी 38 के अपडेट से लेकर के ओभी 39 के अपडेट तक देखने को मिलने वाली है नीचे के आप लोग दो बंडल्स देख पारों एक ये बंडल जो की बिलकुली नया है ओभी 38 के अपडेट के साथ ही आया है और उसके साथ यहाँ पर आप लोग देख पारों ये जो फीमेल वाली बंडल है आप लोग कुती देखो ये वाली female वाली bundle भी आपको बिल्कुली नया देखने को मिल जाएगा बाकी देखो guys इसके लिए भी आपको कोई special event ही देखने को मिलेंगे और हो सकता है इसमें से कोई एक male वाला bundle आपको free में भी देखने को मिल जाए not confirm okay बाकी हाँ इन सब के लिए एक proper सा event आपको देखने को मिल जाएगा एंड साथी साथ एक नई backpack देखने को मिल जाएगी जो की पूरा का पूरा dragon के theme से बना हुआ है एंड एक यहाँ पर legendary glue wall देखने को मिल जाएगी जिसकी effect भाई काफी जादा ही सांदार है बाकी यह थे कुछ new चीजे एंड साथ ही साथ गाईज बात करें हमारे free के gun skins के बारे में तो उसके लिए तेखो गाईज आपको करना क्या है सबसे पहले में तो आप सो भी को बता देता हूँ सबसे पहले token collect करने के लिए तो आपको new normal से missions वगरा complete करने है बाकी तेखो गाईज यह scar और यह वाली ump यह जादातर लोगों के पास है क्योंकि ump अल्रेडी free में मिल चुकी है और बात करें इस वाली woodpecker की जो की मेरे पास भी नहीं है सो उसके लिए आपको करना है क्या tokens जमा करना है टोकन्स जमा करने के लिए simply आपको daily के missions complete करने है I mean आपको classes code वगरा खेलने है या फिर kills वगरा classes code के अंदर करने बाकी simple साई mission है और आपको बस matches ही खेलने है तो उससे आपको tokens मिल जाएंगे एंड आप लोग easily उससे आप लोग exchange कर पाऊगे बाकी मेरे पास भी नहीं है तो मैं भी इसके लिए बहुत ही जाधे excited हूँ आप लोग comment करके जरूर से बतानों तो चलो यार मिलते हैं next video के साथ